हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग, हम आसा करते हैं कि आप लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे, तो चलिए आज हम बात करते हैं एक famous writer A.G. Gardiner के बारे में, तो आज हम उनके बायोग्राफी और उनके जीवनी के बारे में बात करेंगे, तो उनका पुरा नाम Alfred George Gardiner था, उनका एक उपनाम से भी हम लोग जानते हैं, जो अलफा ओफ, हल ओफ अलफा के नाम से जानते हैं, और उनका जनम हुआ था, दो जून 1865 हिस भी को, जो James Ford, एकसेस इंग्लेंड में हुआ था, जो James Ford, एक नामी सहर के रूप में जाना जाता है, और उनका मिरत्यू हुआ था जो 3 मार्च 1946 को लगभग 80 वरस की एज में उनका ध्यानत हुआ था, जो बड़गिन मर्दिंग सायर में, इंग्लेंड में जो भी वह भी फेमेस एक सहर ही है, तो वहां हुआ बद था, तो नेक्स्ट बात करते हैं, उनका उक्यूपेसन, जो पैसा था उनका, वो था आपको हुआ एक पोएट थे, एक जर्नलिस्ट थे, एक ओथर थे, एक एडिटर थे, उनका बहुत सा जो था एक तरह से समझा जाए तो वह आल अराउंडर टाइप का कह सकते हैं, उनका एडूकेशन हुआ था संट्स पॉल स्कूल, और उन्होंने बाद में अटेंड किया, से वहाग में जो युनिवर्सिटी कॉलेज अप लंदन का था, उसके बाद वहाँ डिग्री पूरा नहीं की, जीवन साथी थी इनकी सुजाना टेलर, जो जिनको हम जीवन साथी पतनी के रूप में मानते हैं, और इनका नोटेबल वर्क्स था, जो अलफा और पाउर